Gujarat में पूरा जोर लगाकर चुनाव लड़ने वाली Congress Exit Poll के नतीजे आने के बाद पहले ही बैकफुट पर थी और अब Supreme Court ने पार्टी को एक और झटका दे दिया है। Congress ने Supreme Court में याचिका दायर कर मांग की थी कि अठारह दिसंबर को मतगणना के दौरान कम से कम पच्चीस प्रतिशत VVPAT पर्चियों को evm से क्रॉस वेरीफाई किया जाए, लेकिन Supreme Court ने मतगणना में दखल देने से इनकार करते हुए पार्टी की याचिका को खारिज कर दिया है। गुरुवार को मतदान खत्म होने के बाद आए ज्यादातर एग्जिट पोल्स में Gujarat में बीजेपी की जीत का अनुमान लगाया गया है, जिसके बाद पाटीदार नेता हार्दिक पटेल ने evm में गड़बड़ी की आशंका जताते हुए कहा कि एग्जिट पोल्स में बीजेपी की जीत इसलिए दिखाई जा रही है कि नतीजा आने पर evm पर सवाल ना खड़ा किया जा सके। गौरतलब है कि यूपी चुनाव के बाद से बीजेपी पर लगातार evm हैकिंग के आरोप लग रहे हैं। evm पर लग रहे आरोपों की वजह से ही Gujarat में चुनाव में इस्तेमाल की गई सभी evm को VVPAT मशीनों से जोड़ा गया था। हालांकि Congress का रवैया बता रहा है कि या तो उसे अब भी evm पर विश्वास नहीं है या फिर अपनी पार्टी की जीत का भरोसा नहीं है। News Express की रिपोर्ट।